Hello dear students, so सबसे पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आप सभी स्टूडेंट का जो आपने अपनी शुभकामनाएँ शिक्षक दिवस पर, teachers day पे भेजी है हम लोगों के लिए। देखिए, जैसे कि ये तो अक्सर कहा ही जाता है कि किसी भी स्टूडेंट के लिए, किसी भी स्टूडेंट का फ्यूचर शेप अप करने में, किसी भी स्टूडेंट को सफल बनाने में एक शिक्षक का हाथ होता है ऑब्वियसली। लेकिन फिर भी मैं ये भी कहना चाहूँगा साथ-साथ कि अगर किसी टीचर को महान बनाने में और सही मायनों में अच्छा टीचर बनाने में भी स्टूडेंट का हाथ ही होता है। भाई जब देखिए आप लोग सफल होते हैं, आप लोग सक्सेस होते हैं, सेलेक्ट होते हैं आप लोग एग्ज़ाम में, तो हम लोगों की पहचान भी वही होती है। अब ऑब्वियसली ही बाकी का इंट्रोडक्शन काम नहीं करता हमारे लिए, हमारे लिए भी काम ये करता है कि हमारे स्टूडेंट है, आप लोग कहाँ कहाँ सेटल हैं, कौन सा एग्ज़ाम आप लोगों ने क्रैक किया और जो आप लोगों को सफलता मिली है उसमें हमारा कितना कंट्रीब्यूशन है, क्या हमने आपको सही मायनों में गाइड किया है। तो इसलिए once again I would like to thank all the students, all my dear students. अब चलिए आगे की बात करते हैं। सो वेट इज़ ओवर। जैसे आपसे हमने कहा था कि आप लोगों के लिए कुछ नया इनिशिएटिव लेकर आ रहे, तो ये रहा वो इनिशिएटिव Engineers Guru के नाम से। Engineers Guru, ये हमारा initiative, new online learning platform for engineers. ये आप लोगों के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, बीटेक के बाद में GATE exam, engineering service exam, ssc-je, state AE, बाकी सभी एग्ज़ाम के लिए कंप्लीट सपोर्ट एकदम वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। ये इनिशिएटिव फिलहाल इसमें हम दो लोग रहेंगे, जैसे myself Qaisar Hafeez ex I S and very renowned faculty of civil engineering Badal Soni sir, very well known face. तो ये मेरे लिए भी एक सौभाग्य की बात है कि बादल सर ने हमारे साथ आने का या मुझे अपने साथ लेने का डिसीज़न लिया है, ठीक है ना। तो खैर चलिए, इसमें थोड़ा पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ, मतलब आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। So dear students, myself Qaisar Hafeez ex I E S, B Tech honours from I I T Roorkee in year 2000। सन 2000 से लेकर अब तक ये जो 22 साल हो चुके, ये सारा एक्सपीरियंस, ये सब कुछ मैंने लगाया है टीचिंग में, in the field of I S GATE P S Us. और मीनवाइल इसके साथ साथ ही मैंने इंजीनियरिंग सर्विस एग्ज़ाम क्वालिफाई किया 5 टाइम्स, जिसमें बेस्ट परफॉर्मेंस मेरा था ऑल इंडिया रैंक 2। मोर देन 20 इयर्स, तो अब तो लगभग ये 22 इयर्स ही होने जा रहे हैं 10 दिन बाद। मेरे ध्यान है 15 सितंबर 2000 को मैंने पहली क्लास दी थी एज ए टीचर, मेरा जो करियर स्टार्ट हुआ था वो, तो it is going to be almost 22 years now. तो 22 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस है। और जैसे कि मैंने आपसे कहा था इस दौरान, अब ये तो ठीक है भाई आप लोग बताएंगे आपने हम लोगों से कितना सीखा, टीचर से कितना सीखते हैं, लेकिन मैं साथ-साथ ये भी कहना चाहूँगा, and I want to say proudly कि हमने भी आप लोगों से ही सीखा है। ये बड़ा अजीब लगता है। एक्चुअली क्लासरूम जो होता है, ये जो सीखने का प्रोसेस है, ये बाई डायरेक्शनल होता है, केवल यूनिडायरेक्शनल नहीं। कई बार क्या होता है, कुछ स्टूडेंट ऐसे डाउट पूछते हैं, ऐसे सवाल लाते हैं वो लोग कि हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि ये चीज़ तो हमारे दिमाग में आई ही नहीं। उसके बाद जब सोचते हैं तो ऑब्वियसली उसका जवाब आता है जो स्टूडेंट को जवाब देते हैं। ऐसा नहीं होता कि सारे जवाब एकदम तैयार होते ही हैं, ये एक्सपीरियंस सिखा देता है फिर। लेकिन ऑब्वियसली स्टूडेंट की क्वेरी से भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलते हैं। और ऐसा भी होता है कई बार हम कोई क्वेश्चन करा रहे हैं आपको किसी मेथड से, स्टूडेंट का सवाल होता है कि सर ऐसे भी कर सकते हैं क्या, और पता चलता है वो मेथड ज़्यादा अच्छा है, जिसे हम आगे तक के लिए अडोप्ट कर लेते हैं कि अगले साल, आने वाले सालों में हम मुझे इसी तरीके से समझाना है आपको। चलिए ज़रा, तो इसमें देखो जो करियर स्टार्ट हुआ था मेरा as a teacher in this field, तो ईयर 2009 से I am running my own institute Engineer Zone. तो Engineers Zone के नाम से जैसे कि हम करा रहे थे, आप सब लोग जानते हैं, तो कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए आपको Engineer Guru क्या है। देखिए Engineers Zone ने टाई अप किया है Badal Soni sir के इंस्टीट्यूट के साथ, और ये कॉम्बिनेशन है Engineers Guru के नाम पर, ठीक है, जिसमें civil engineering will be taken care by Badal Soni sir. दूसरे एस्पेक्ट ये my own written text books and guide books around 20। इसमें इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, कुछ इंस्ट्रूमेंटेशन के भी सब्जेक्ट हैं, सभी सब्जेक्ट को टेक्स्ट बुक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन है, जैसे मैथमेटिक्स के गाइड बुक भी है। ये सब मेरी अपनी लिखी हुई है माई सेल्फ, स्टूडेंट को quality study material, quality content provide करने के लिए। तो चलिए थोड़ा सा और आपको बता देता हूँ। देखिए इसमें in year 2014 we have started satellite classes. Engineer Zone ने जैसे कि स्टार्ट की थी Engineers Zone ई लर्निंग में हमने, वी सेट के थ्रू onlineclasses डिफरेंट सेंटर्स पे। उसके बाद जब ये फोर जी आ गई, टेक, फोर जी टेक्नोलॉजी आ गई, इंटरनेट इजीली एक्सेस हो गया, हाई स्पीड इंटरनेट, तो हमने न्यू स्टेंसिल के साथ रिकॉर्डेड क्लास भी चलाई थी अपनी। जो क्लासरूम की रिकॉर्डेड क्लास होती है वो आप लोगों को प्रोवाइड करते थे न्यू स्टेंसिल में, और उसमें बड़ा अच्छा रेस्पॉन्स मिला था। तो हमें कॉन्फिडेंस आया था कि ऑनलाइन क्लास एक दिन ऑफलाइन क्लास को पीछे छोड़ देगा। नेक्स्ट ईयर 2019 में, ईयर 2019 से हमारा टाई अप था अनअकैडमी से। उसमें 2019, 20 एंड 21, almost 2 years I have taken live classes on Unacademy Plus. उसमें Unacademy Plus में ही मैंने सारे सब्जेक्ट कराए थे आपको, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स के और मैथमेटिक्स भी ऑब्वियसली। तो यहाँ तक आप लोग जानते हैं। इसके बाद लास्ट ईयर अगस्त 21 टू दिस अगस्त 22, इस एक साल में, इसमें भी देखिए Unacademy PrepLadder में रिकॉर्डेड क्लास, रिकॉर्डेड क्लास का जो मॉड्यूल था उसमें मैंने कुछ सब्जेक्ट की रिकॉर्डेड क्लास की थी। अनफॉर्चुनेटली वो प्रोजेक्ट लॉन्च हो नहीं पाया और Unacademy PrepLadder ने गेट मॉड्यूल बंद भी कर दिया था। तो जब से स्टूडेंट को कन्फ्यूज़न हो रहा था, अ, कि सर अब आपकी क्लास कहाँ मिलेगी और क्या आप दोबारा से Unacademy Plus पे लाइव क्लास देंगे या किसी और प्लेटफॉर्म पर जाएंगे या अपना लॉन्च करने वाले हैं, तो मैंने कहा था इस बारे में कि जस्ट वेट, कि थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, आपको बताते हैं। तो इसी बारे में मैंने आपका, आपसे कहा था जस्ट वेट इज़ ओवर। तो अब ये Engineers Guru के नाम से हम इस प्लेटफॉर्म पे, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आपको क्लास प्रोवाइड करेंगे। इसमें गेट एग्ज़ाम के लिए, इंजीनियरिंग सर्विस एग्ज़ाम के लिए, ssc-je के लिए भी और बाकी स्टेट ए के लिए भी ये हम आपको प्रोवाइड करेंगे। एंड ये रही फिलहाल, ठीक है ना, ये मेरे साथी Badal Soni sir civil engineering deal करेंगे, आपको डिटेल बताएंगे सिविल इंजीनियरिंग के बारे में। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इसमें जैसे कि आप लोगों की डिमांड थी कि मेरे सब्जेक्ट कितने रहेंगे, क्योंकि अनअकैडमी में इस बात का फ़ायदा मिला था कि ऑनलाइन क्लास के टाइम पे बहुत सारे स्टूडेंट को एक साथ पढ़ा सकते हैं। एक डाउट हमेशा रहता था, एक चीज़ हमेशा स्टूडेंट पूछते थे Engineers Zone में भी जब हम फिजिकल क्लास रन करते थे, ऑफलाइन बैचेस मतलब, कि मैं कितने सब्जेक्ट पढ़ाने जा रहा हूँ। और उसमें ये मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि आप लोगों का आपका एक अफेक्शन था और आपकी डिमांड थी, आपने रेस्पेक्ट हमें दिया कि चाहते थे सारे सब्जेक्ट मैं ले लूँ इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के। लेकिन देखो ऑफलाइन क्लासेस में इतने बैच होते हैं, सुबह से शाम तक क्लास ले रहे, सभी सब्जेक्ट पढ़ाने का टाइम मिलता है या नहीं, ये बड़ा मुश्किल होता था। तो लेकिन जब से onlineclasses आए हैं, एक साथ सभी स्टूडेंट को पढ़ा देते हैं, तो मैंने ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट आपको कराए थे। और इसीलिए मैं कहता हूँ जो मैंने शुरू में कहा था, या आप लोगों ने मुझसे सारे सब्जेक्ट पढ़वा देते, क्योंकि एक एक करके जब स्टूडेंट की डिमांड आती है कि सर ये वाला सब्जेक्ट भी, ये भी, तो हमें भी कॉन्फिडेंस आता है। हमारा कॉन्फिडेंस भी एक्चुअली, अ, आपसे ही रिलेटेड है। तो खैर यहाँ मैं आपको बता रहा था कि इसमें सारे सब्जेक्ट आपको कराए जाएंगे और बाकी जो स्टेट पी एस यूज़ आते हैं उसके लिए भी। तो अभी रिसेंटली हम कौन सा प्रोग्राम लॉन्च करेंगे, मतलब आप ये कह सकते हैं कि सितंबर मंथ ऑलरेडी है और अभी तो gate2023 इसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं है ऑब्वियसली। तो हो सकता है अभी gate2023 के लिए कंप्लीट कोर्स हम लॉन्च ना करें, लेकिन हाँ सब्जेक्ट वाइज क्लासेस आपको प्रोवाइड करेंगे। इसमें subject wise classes, test series और जैसे से ssc-je का एग्ज़ाम आ रहा है तो इसमें इसके लिए आपको सपोर्ट ज़रूर देंगे। सपोर्ट का मतलब यही होता है कि क्वेश्चन के क्लासेस, ठीक है ना। और ये मैं आपसे वादा करता हूँ कि अभी जैसे कि काफ़ी कुछ कंटेंट आपको या सपोर्ट आपको हम प्रोवाइड करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट आंसर, ठीक है ना। और ऑब्वियसली सभी कंटेंट नहीं, मतलब जैसे कि क्वेश्चन प्रैक्टिस प्रोग्राम ssc-je का, आ, ये आपको बता देंगे, बट आई विल ट्राई कि हम इसको लॉन्च करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है ना। इसी तरह जो सब्जेक्ट वाइज आपको प्रोवाइड करेंगे भी, वो भी और कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में। ये देखिए onlineclasses आप लोगों के लिए, हमारे लिए एक बूंद की तरह है, कहते हैं ना वरदान की तरह है। भाई आप लोग पहले जैसे कि हमारे पास आते थे Engineers Zone दिल्ली में पढ़ने, तो आप लोगों को लगता था कि इतनी फ़ीस हम पे करते हैं और बाकी एकोमोडेशन में इतना खर्च हो जाता है हमारा। तो सभी स्टूडेंट तो ऑब्वियसली जो चाहते भी थे कि हम पढ़े नहीं आ पाते थे, कुछ लोग बाकी फिर स्टडी मटेरियल ले जाते थे, कोरस्पॉन्डेंस कोर्स से पढ़ते थे, कुछ नोट्स की ज़ीरोक्स ले जाया करते थे। तो बहरहाल ये इस टेक्नोलॉजी ने आपको और हमको, हमें भी फ़ायदा है कि इतने स्टूडेंट को एक साथ पढ़ा सकता है, अब मैं सारे सब्जेक्ट ले सकता हूँ, और आप लोगों के लिए भी फ़ायदा है कि कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में, ठीक है ना। तो इसमें हम आपको प्रोवाइड करेंगे कि कॉस्ट इफेक्टिव, ठीक है ना, कि इफेक्टिव कॉस्ट के साथ आप लोगों को प्रोवाइड करें फुल सपोर्ट, ठीक है। और कोशिश करेंगे कि एक प्रॉपर, कहते हैं ना, एक प्रॉपर मैनर में पंक्चुअलिटी के साथ आपकी क्लासेस रन करें, ठीक है ना। तो आपको इस चीज़ के लिए इसके लिए आपको तैयार रहना है। हाँ, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा, आप लोग इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट जो हमसे कनेक्ट हैं थ्रू what ever भी द सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, वो यूट्यूब के थ्रू हो सकता है कि आप लोग अपने कमेंट लिख के सजेशन देते हैं, या फेसबुक पेजेस के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू, एनी हाउ आप लोग अपने सजेशन दीजिए कि अभी जैसे कि gate23 में कम टाइम है तो कौन से सब्जेक्ट का सपोर्ट आपको चाहिए, कौन से सब्जेक्ट आप चाहते हैं कि मैं स्टार्ट कर दूं इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, और किस तरीके से आप चाहते हैं उसमें, ठीक है ना। आप लोगों का जैसे सजेशन होगा उसी हिसाब से हम कोर्स की प्लानिंग करेंगे। वैसे ये है कि देखो, जैसे कि टेलीग्राम ग्रुप में मैंने पहले से बताया भी था आपको, और इससे पहले यूट्यूब शॉर्ट्स में भी बताया था कि कुछ नया इनिशिएटिव लेकर आ रहे हैं आपके लिए। तो ऑब्वियसली वो इनिशिएटिव जब मैंने कहा तो स्टूडेंट के कई रिएक्शन भी आए थे, सर किस तरीके का होगा, ये वाला सब्जेक्ट आप पढ़ाएंगे, कोर्स क्या होगा, फीस कितनी होगी। तो जब मैंने ये कहा था कि प्रॉपर टाइम पे आपको बता देते हैं, क्योंकि हम वा-, हम वर्क कर रहे थे, अ, हम बैक एंड पे इस पे वर्क कर रहे थे, टेक्नोलॉजी पे वर्क कर रहे थे, क्योंकि एक बार जब ये स्टार्ट हो जाए, हमारी ऐप स्टार्ट हो जाए Engineers Guru के नाम से, तो उसमें उसके बाद फिर कोई टेक्निकल इशू ना आए, क्योंकि नया प्लेटफॉर्म है तो टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई इशू नहीं आना चाहिए कि आप लोग की क्लास कुछ इंटरप्ट हो रही है या आप लोग एक्सेस नहीं कर पा रहे। तो हम चाहते थे ये काम पूरा हो जाए उसके बाद ही अनाउंस करें। तो जैसे कि आप लोगों ने काफ़ी कुछ सजेशन दिए, उसके हिसाब से मैंने रेडी भी किया है। हालांकि मैं अभी भी चाहूँगा कि आप लोग अपने सजेशन दीजिए, एंड विद इन 2 और 3 डेज इसी वीक में हम लोग फाइनल कर लेंगे कि कौन सा कोर्स, कौन सा सब्जेक्ट लॉन्च करना है, और उसके बाद प्रॉपरली क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है ना। सो डियर स्टूडेंट्स, जैसे कि मैंने शुरू में भी कहा था, ये आप लोगों का सपोर्ट होता है, ऑल द स्टूडेंट जो हमें सपोर्ट करते हैं, जो हमें रेस्पेक्ट देते हैं। अब ये तो हम नहीं कह सकते कि भाई इस रेस्पेक्ट के काबिल हम हैं नहीं, लेकिन कोशिश ज़रूर करते हैं कि आप लोगों के लिए, आप लोगों के करियर बनाने में, आप लोगों की सफलता में हमारा भी कंट्रीब्यूशन हो। और आप लोगों में से कई स्टूडेंट ने, क्योंकि ज़रा लिस्ट लंबी है तो इंडिविजुअली मैं नाम नहीं ले पाऊँगा, कुछ लोगों ने वो है कि पेंटिंग के थ्रू मेरा पोर्ट्रेट बना के भेजा फ़ोटो, कुछ ने अपने जो होता है कि जैसे कुछ उसमें स्टेटमेंट लिखकर भेजा व्हाट्सअप में और बाकी जगह, और पोस्टल से भी भेजा कुछ गिफ्ट वगैरह। तो वो इतना टाइम नहीं है कि इंडिविजुअली नाम ले लूँ मैं सबका, तो उनके लिए once again I want to say thank you. और जो स्टूडेंट सक्सेसफुल हो चुके ऑलरेडी, जॉब लग चुकी है, उनको, उनको भी थैंक यू कहना चाहूँगा। और those students who are still preparing, क्योंकि जैसे कि कई बार स्टूडेंट में से आप लोगों के कई बार कॉल आते हैं कि सर 2 साल हो गए तैयारी करते हुए, अभी सिलेक्शन नहीं हो पाया, अभी क्या करना है। तो उन लोगों के लिए भी मैं कहना चाहूँगा कि देखिए, आप लोग मेहनत कीजिए, जो हमने स्ट्रेटेजी बताई है उसको फॉलो कीजिए, और बाकी हमारा सपोर्ट और blessings will always be with you. Moreover, थोड़ा झिझक होती है, लेकिन मैं ये बात भी आपको कह देता हूँ। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि कुछ स्टूडेंट शिकायत करते हैं, ख़ास तौर से ऑफलाइन क्लास की बात होती थी ये, कि सर ने ऐसे डांट दिया था क्लास में उस दिन, कुछ हमें ऐसे कह दिया था। तो मैं कहना चाहूँगा, देखिए एक्चुअली क्या होता क्या है, जब एक बड़ी क्लास होती है 300-400 स्टूडेंट्स की, तो उसको मैनेज करने में, कंट्रोल करने में कई बार टीचर से भी गलती हो जाती है, ठीक है ना भाई। जैसे कि होता है कि कई बार थोड़ा सा नॉइज़ आया, काफ़ी स्टूडेंट को दिक्कत हो रही, हो सकता है कि कन्फ्यूज़न हो जाता है कि आप बात कर रहे थे या कोई दूसरा स्टूडेंट, किसी दूसरे को डांट पड़ जाती है, उन्हें लगता है कि मेरी कोई गलती नहीं थी, पता नहीं क्यों मैं, क्यों मुझे डांट दिया, कि मेरी तो इंसल्ट हो गई। तो मैं सबसे पहले आपको ये कहना चाहता हूँ, देखिए हम भी स्टूडेंट रह चुके और कुछ स्टूडेंट हमारे साथ भी हुई हैं ऐसी कुछ इंसिडेंट्स, तो इस बात को आप इंसल्ट बिल्कुल मत फील कीजिएगा। वंस अगेन, अगर आपको लगता है कि कुछ ऐसा आपको फील हुआ है हमारी मेरी वजह से, तो I want to say sorry for all those students. उन सबसे मैं, अ, सॉरी बोलना चाहूँगा, माफ़ी मांगना चाहूँगा अगर हमारी कोई बात ऐसी बुरी लगी हो। कई बार मॉक इंटरव्यूज़ में, मॉक इंटरव्यू की प्रैक्टिस के टाइम लगता था स्टूडेंट को कि सर ने ऐसे सवाल पूछ लिया, इस तरह बोल दिया, मैं अजीब सी बात हो गई, मेरा कॉन्फिडेंस डाउन हो गया। देखिए एक्चुअली कॉन्फिडेंस डाउन करने के लिए कुछ नहीं कहा जाता, कोई भी टीचर नहीं कहता आपके लिए। मॉक इंटरव्यूज़ के टाइम भी ये होता था एक्चुअली, कई बार आपको प्रिपेयर करना होता था स्ट्रेस इंटरव्यू के लिए कि अगर आपसे कुछ ऐसे सवाल एकदम तेज़ी में पूछ ले जाएं, आप कितना होपलेस होते हो या कितना अपना पेशेंस मेंटेन रखते हो। तो those are the part of the education, ठीक है। ये अलग बात है कि कई बार टीचर से भी गलती हो जाती है, ठीक है। So I want to say sorry once again. I want your support for this new initiative. Hopefully it would be proved a milestone in the journey of your preparation. So thank you. और एक आखिरी स्लोगन के साथ, देखिए स्टूडेंट ने कहा था कि सर teachers day पे है, कुछ आप कहते हैं गुरु मंत्र दे दीजिए या कुछ एक मोटिवेशन, मोटिवेट कर दीजिए किसी चीज़ के लिए। तो देखो भाई, सबसे बड़ा मोटिवेशन तो यही होता है जो आपकी फैमिली का सपोर्ट होता है, हम सब के लिए ही, कि हमारी जो फैमिली है, स्पेशली पेरेंट्स, सिबलिंग्स, और उसमें फ्रेंड्स भी आते हैं फैमिली में।
तो देखिए वो सब हमारे लिए इतना कुछ करते हैं हमारा करियर बनाने के लिए, तो हम पे भी जिम्मेदारी आता है कि हमें कुछ करके दिखाना है। सबसे बड़ा मोटिवेटिंग फैक्टर तो यही है। और बाकी ध्यान रखिए, सफलता के रास्ते कभी आसान नहीं होते। अगर आपको मंजिल तक जाना है तो रास्ते तो मुश्किल होते हैं। तो ख्वाहिश मंजिल है अगर पैर के छाले न देख, निहारता मंजिल को वरना रास्ता रह जाएगा। Best of luck.